Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. सभी का स्वागत है हमारे इस लाइव क्लास सेक्शन पे। और आज हम Maths की classes स्टार्ट कर रहे हैं। स्पेशली ये जो बैच है TGT, PGT and other एक स्टेट टेट एग्जामिनेशन के लिए यहाँ पर हम ज़ीरो से लेकर के हाई लेवल तक की मैथमेटिक्स आपके साथ यहाँ डिस्कस करते हैं। तो आइए आज हमारा टॉपिक यहाँ पे हम डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है स्ट्रेट लाइन। ओके, तो यहाँ पर हम आज स्ट्रेट लाइन के कंसेप्ट डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला हमारे पास आज का जो कंसेप्ट है वो है कि हमें एक पैरेलल लाइन कोई दी गई है हमारे पास। सपोज एक लाइन आपके पास दी गई है a x plus b y plus c equals to zero, ये कोई लाइन दी गई है। तो इसके पैरेलल लाइन का इक्वेशन क्या होता है ये आज हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। एक्सक्यूज मी, ओके, तो हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर हमारे पास कोई लाइन दी गई है तो उसके पैरेलल लाइन का इक्वेशन क्या होता है। तो बहुत ही सिंपल है इसके पैरेलल लाइन का इक्वेशन निकालना। The equation is a x plus b y plus simple lambda equals to zero. मतलब आपको करना क्या है कि जहाँ पर कांस्टेंट सी है वो वहाँ पे लैम्डा कर देना है। ए और बी एज इट इज रहेंगे, केवल यहाँ पे सी के प्लेस पे लैम्डा हो जाएगा। आइए तो इस पर कुछ क्वेश्चंस करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन क्या है इस पर। तो देखिए जो क्वेश्चन आया है आपके एग्जाम में वो क्वेश्चन है कि three x find the line parallel to three x minus five y, three x plus five y minus two equal to zero. मतलब आपके पास एक लाइन दी गई है जिसका नाम है three x minus five y, three x plus five y minus two equal to zero. Okay, ये आपके सामने कोई लाइन दी गई है। आपको कहा जा रहा है कि आप जो है <clears throat> ओके, ये जो आपके सामने लाइन दी गई है, आपको कहा जा रहा है आप इस लाइन के पैरेलल एक लाइन का इक्वेशन निकालिए। आपको ये कहा जा रहा है कि आप इस लाइन के पैरेलल एक लाइन का इक्वेशन निकालिए जिसका इंटरसेप्ट जो है एक्स एक्सिस के साथ फोर यूनिट हो। इस लाइन के पैरेलल एक लाइन का इक्वेशन निकालिए और इस लाइन का जो एक्स इंटरसेप्ट हो, जो एक्स अंतःखंड हो, वो कितना है। एक्स इंटरसेप्ट आपको दिया गया है फोर यूनिट, ये दिया गया है। एक्स इंटरसेप्ट आपको कितना दिया गया है, चार इकाई दिया गया है। तो कैसे निकालेंगे, देखिए सबसे पहले आपके सामने जो लाइन दी गई है उसके पैरेलल लाइन का इक्वेशन लिख लीजिए, क्योंकि जो आपको लाइन निकालनी है वो पैरेलल है। ओके, तो लाइन अपने पास गिवन कितनी है, three x plus five y minus two equal to zero. So इसके पैरेलल लाइन का इक्वेशन कितना होगा, three x plus five y. मैंने अभी अभी बताया आपको क्या करना है, केवल plus lambda equal to zero कर दीजिए। ये आपके सामने पैरेलल लाइन का इक्वेशन आ गया, इसको नंबर वन दे दीजिए। अब देखिए ये कह रहा है कि इस लाइन का एक्स इंटरसेप्ट चार इकाई है, तो सबसे पहले इसका एक्स इंटरसेप्ट निकालिए। तो आपको पता है कि इंटरसेप्ट निकालने के लिए three x plus five y equals to minus lambda कर लीजिए। So three x upon minus lambda plus five y upon minus lambda equal to हो गया कितना, वन। इसको मैं लिख सकता हूँ x upon minus lambda by three plus y upon minus lambda upon five equals to कितना, वन। एक सेकेंड, कोई जुड़ना चाह रहे हैं उनको हम जोड़ दें। तो x upon minus lambda by three plus y upon minus lambda by five equals to one. Sir mic off करके पढ़िए या ईयरफोन लगा लीजिए, आवाज़ के रिफ्लेक्शंस आते हैं, वीडियो साथ में बन रहा है, थोड़ी सी दिक्कत होती है, या साउंड कम कर लें। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास ये एक्स अंतःखंड यानी एक्स इंटरसेप्ट आ चुका है और ये वाई इंटरसेप्ट आ चुका है। अब क्या कहा जा रहा है कि जो एक्स इंटरसेप्ट है वो चार इकाई का है। देखिए चार इकाई इसकी लंबाई है, मतलब minus lambda by three equal to four. अगर आपने ये लिख दिया ना तो यहीं पर आपका क्वेश्चन गलत हो जाता है। देखिए इंटरसेप्ट जो है उसकी लंबाई दी गई है और लंबाई हमेशा पॉजिटिव मॉड में होती है, इसलिए आप इसको क्या लेंगे, minus lambda by three equal to four. तो क्या हो जाएगा, मॉड हटता है तो सामने वाले में प्लस माइनस आ जाता है, तो minus lambda by three equal to plus minus four. तो एक बार प्लस ले लीजिए, एक बार माइनस ले लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सो आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या है, minus lambda by three equals to plus minus four. एक बार प्लस लेते हैं तो माइनस का lambda by three equal to plus का फोर, तो पहला answer lambda equal to four three ज़ा माइनस ट्वेल्व, और दूसरा minus lambda by three equals to minus four, तो माइनस से minus cancel, lambda equal to twelve. तो हमारे पास दो लाइनें बनकर के तैयार होने वाली हैं और कैसी बनेंगी आइए देख लेते हैं। तो हमारे पास इक्वेशन क्या था लाइंस का, ये आया था equation three x plus five y plus lambda equal to zero. तो दो मान आए हैं लैम्डा के, एक प्लस ट्वेल्व और एक माइनस ट्वेल्व। तो लैम्डा की दो वैल्यू आई है, प्लस ट्वेल्व और minus twelve. Hello hello hello, <clears throat> plus twelve और माइनस ट्वेल्व। तो यहाँ पर दो लाइनें हमारे पास में आई हैं। तो चलिए लैम्डा का मान वापस रख देते हैं। तो इक्वेशन क्या है हमारे पास में, three x plus five y और लैम्डा की वैल्यू प्लस माइनस ट्वेल्व, तो इक्वेशन बन जाएगा three x plus five y plus minus twelve equal to zero. ये आपका आंसर है। तो इस तरीके से लैम्डा का ध्यान रखेंगे, क्योंकि लैम्डा की वैल्यू गलत अगर देखिए आप आपके पास ज़रूरी नहीं कि आंसर थ्री लैम्डा, लैम्डा की वैल्यू थ्री पे ही आ जाए। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट क्या करते हैं, लैम्डा की एक ही वैल्यू ले लेते हैं कि भाई माइनस लैम्डा बाई थ्री या सीधे सीधे minus lambda by three equal to four ले लिया, और वहीं पर आपका आंसर जो है गलत हो जाएगा।
तो इससे बचिए, गलती से बचिए, ओके। चलिए अगला कंसेप्ट मैं आपको बता देता हूँ, इक्वेशन ऑफ परपेंडिकुलर लाइन, ठीक है ना, लंबवत रेखा का समीकरण जिसको बोल सकते हैं हिंदी में। सो, अगला कंसेप्ट है इक्वेशन ऑफ परपेंडिकुलर लाइन। अगला टॉपिक है इक्वेशन ऑफ परपेंडिकुलर लाइन। तो कैसे बनेगा इक्वेशन ऑफ परपेंडिकुलर लाइन? देखिए बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है। आपके पास अगर कोई लाइन दी गई है A X plus B Y plus C equal to zero, okay, और इसके लंबवत आपको रेखा का समीकरण चाहिए, इसके लंबवत लाइन का समीकरण चाहिए, तो आपको करना क्या है, ए की जगह बी करना है, बी की जगह ए करना है और एक जगह कोई माइनस लगा देना है। तो आपके पास दो समीकरण बनेंगे, या तो पहला बनेगा माइनस का बी एक्स, गलती हो गई यहाँ पे, चलिए इसको मैं इरेज कर दूँ क्योंकि मैंने माइनस तो लगाया नहीं, माइनस तो लगा दिया मैंने, चेंज नहीं किया, ओके। तो पहला समीकरण क्या बनेगा भाई साहब, पहला बनेगा माइनस का बी एक्स और प्लस का A Y plus lambda equal to zero. तो एक तो आपके पास सिचुएशन ये बन रही है, ओके, एक तो आपके पास सिचुएशन ये बन रही है कि भाई माइनस का B X plus A Y और प्लस का लैम्डा इक्वल टू ज़ीरो, एक समीकरण की सिचुएशन तो ये है आपके पास में, पहली बात। और दूसरी बात जो है वो क्या है भाई, दूसरी बात क्या है और दूसरा समीकरण क्या बनेगा, ओके, दूसरा समीकरण आपके पास बनेगा, अगर आप यहाँ पे बी एक्स को प्लस लेते हैं तो प्लस का बी एक्स माइनस का ए वाई, ओके, माइनस का A Y plus lambda equal to zero. तो दो पॉसिबिलिटीज आपके सामने हैं, एक है B X minus A Y plus lambda equal to zero और B X minus A Y plus lambda equal to zero. दोनों समीकरण में आपका आंसर एक ही आएगा, डोंट वरी, आप किसी को भी ले लें, आपका आंसर गलत आने वाला नहीं है, दोनों परिस्थितियों में आपके पास आंसर सेम ही आएगा। चलिए तो कोई एक समीकरण निकाल लेते हैं, जैसे कोई भी आप यदि कहेंगे कि इसका क्वेश्चन कराया जाए तो कैसा होगा इसका क्वेश्चन। मान लीजिए क्वेश्चन दे दिया है कि एक आपके पास लाइन है three x minus four y plus three x minus four y plus five equal to zero. कह रहा है इसके लंबवत रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जो बिंदु एक कॉमा दो से होके जाती है। ओके, इसके लंबवत रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जो बिंदु एक कॉमा दो से होके जाती है। तो अभी अभी मैंने बताया कि कोफिशिएंट एक्सचेंज कर दो, तो ये वाला कोफिशिएंट आप यहाँ पहुँचा दो और ये वाला कोफिशिएंट आप यहाँ पहुँचा दो, ओके, और बीच में किसी को भी माइनस साइन आप दे दो, ठीक है ना। तो आपने क्या किया, इसका कोफिशिएंट फोर था तो माइनस फोर का एक्स कर दिया, ओके, और माइनस फोर का एक्स कर दिया और क्या है थ्री को इधर दे दिया और साथ में एक माइनस दे दिया, minus three y plus lambda equal to zero, ये हो गया। तो ये इसके लंबवत रेखा का समीकरण कर दिया। देखा फिर से आपने क्या किया है, आपने किया यह है कि ये फोर को माइनस फोर को इधर भेज दिया और ये थ्री को आपने वाई के साथ में भेज दिया, ओके, और एक इसको निगेटिव दे दिया थ्री को। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, आप इसकी प्रवणता निकालो। इसकी अगर आप प्रवणता निकालते हो, देखो ध्यान से, तो three x plus five equal to four y हो जाएगी। तो यहाँ से y is equal to three upon four x plus five by four, मतलब इसकी प्रवणता जो आएगी, इसका जो स्लोप आएगा कितना आएगा, m equal to three by four निकल करके आएगा। बहुत बढ़िया। और इसका स्लोप निकालो यदि इसी से, तो यहाँ से देखो इसका स्लोप निकालता हूँ तो मैं minus four x plus lambda equal to three y, तो y is equal to कितना हो जाएगा, minus four by three plus lambda by three whatever. तो भैया यहाँ से इसका स्लोप कितना आ गया, minus four by three, m two is equal to minus four by three और m one equal to three by four. तो दोनों का गुणा कर दो आप, तो m one into m two equal to minus one concept बन रहा है। So actually m one into m two equal to minus one, तो बिल्कुल सही है, मतलब ये जो दोनों रेखाएँ हैं वास्तव में लंबवत हैं। तो ये हो गया इसके लंबवत रेखा का समीकरण। यदि कोई डाउट हो तो प्लीज़ पूछिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जी। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए अगला क्वेश्चन है कि क्वेश्चन कह रहा है, अगला क्वेश्चन है यदि A B C A P में है, ओके, अगर A B C A P में है, कह रहा है कि if A comma B comma C are in A P, अगर A B C A P में है, then the family of lines, then the family of lines, तो आपके पास कोई फैमिली ऑफ लाइंस है। फैमिली ऑफ लाइंस क्या है भाई, A x plus B y plus C equal to zero, ये आपके पास फैमिली ऑफ लाइंस है। फैमिली ऑफ लाइंस इसलिए क्योंकि ए बी सी का भी पता नहीं है। कह रहा है कि family of lines passing through the fix point, fix point कह रहा है कि फैमिली ऑफ लाइंस किस फिक्स पॉइंट से पास हो रहे हैं। पहला ऑप्शन है ए एक कॉमा दो, ऑप्शन नंबर बी दिया है minus one comma two, option number C दिया हुआ है टू कॉमा माइनस वन और ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है कितना, नन ऑफ दीज, किसी बिंदु से पास नहीं हो रहे। तो देखिए क्या कह रहा है कि A B C A P में है, तो अपन जानते हैं कि अगर A B C A P में होते हैं तो पहला कंसेप्ट क्या लगता है, two B equal to A plus C, ये कंसेप्ट लगता है two B equal to A plus C, ठीक है, लगता है। अब यदि यहाँ से इसको मैं एडजस्ट करूँ ध्यान से तो देखो जरा ए माइनस टू बी और प्लस सी इक्वल टू क्या हो गया, ज़ीरो। अब जरा एडजस्ट करके इसको इधर लिख दो A minus two B plus C equal to zero. और मजे की बात देखो, इसको फील करो, अगर आप कंपेयर कराओ यहाँ पे तो ए इंटू एक्स की जगह पे वन बैठा हुआ है, प्लस बी वाई की जगह पे क्या बैठा हुआ है, माइनस टू, और प्लस कितना सी इक्वल टू जीरो। तो ये जो रेखा ये किस बिंदु से जा रही है, ये रेखा जा रही है वन कॉमा माइनस टू से, क्योंकि यहाँ पर जो है, ये रेखा जो है वन कॉमा माइनस टू से होके जाएगी, क्योंकि x की प्लेस पे वन बैठा हुआ है और y की प्लेस पे माइनस टू बैठा है तो आंसर ये रेखा किस बिंदु से होके जाएगी? वन कॉमा माइनस टू तो यहाँ पे है ही नहीं तो इसका करेक्ट आंसर होगा नन ऑफ दीस. फिलहाल के लिए इसका आंसर क्या हो जाएगा जी? नन ऑफ दीस. एक तो तरीका ये है, एक तरीका अपने पास में ये भी है कि अपन जो है इसको शॉर्ट ट्रिक से एक और कर सकते हैं, उस शॉर्ट ट्रिक को भी मैं आपको बताता हूँ। तो पहले मैं इसको इरेज कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे जगह मेरे पास कम है थोड़ी सी। चलिए ओके, हम्म, हम्म, हम्म। देखिए आपके पास ये कहा जा रहा है कि ए बी सी जो है आपके पास में ए पी में है। एक कंडीशन आपके पास ये दी जा रही है कि ए बी सी आपके पास किसमें दिया गया है? ए पी में है। तो two B equal to A plus C. Okay, तो कैसे कंसेप्ट बन रहा है? सबसे पहले आपके पास दिया गया है कि A comma B comma C जो है वो ए पी में है। तो देखिए हमारे पास कंडीशन होती है टू बी इक्वल टू होता है ए प्लस सी। तो यहाँ पे आपके पास जो समीकरण दिया है वो क्या दिया है? A X plus B Y plus C equal to zero. चलो तो A X plus B Y और यहाँ से मैं सी की value two B minus A रख सकता हूँ जी। तो यहाँ से मैं सी की वैल्यू कितना रख दिया? Two B minus A equal to कितना? जीरो। अब देखिए जी क्या हो सकता है अपने पास में। तो एक जो यहाँ पे हमारे पास कंडीशन बन सकती है ए ब्रैकेट में x माइनस वन, ये इन दोनों से है ना, ए ब्रैकेट में x माइनस वन प्लस यदि देखा जाए तो यहाँ पे बी ब्रैकेट में y plus two, okay, y plus two, B y plus two B है ना, इक्वल टू कितना? जीरो, बी ब्रैकेट में y प्लस टू। अब यदि एक चीज़ तो ये हमारे पास आ चुकी है, चलिए अगर मैं a का भाग दे दूं पूरे इक्वेशन में तो x minus one, x minus one plus b upon a y plus two equal to zero. देखो ये क्या हो रहा है, ये फैमिली ऑफ लाइन का इक्वेशन बन रहा है, मतलब रेखाओं के समुदाय से जाने वाली रेखा जब आपने देखा होगा, जब आपने क्या पढ़ा हो रेखा युग्म, हाँ तो रेखा युग्म में क्या पढ़ते हैं अपन कि रेखा युग्म का समीकरण क्या होता है, L one plus lambda L two equal to कितना, जीरो। तो फैमिली ऑफ लाइन में L one plus lambda equal to zero, दो रेखाओं के प्रतिच्छेदन से होकर के जाने वाली रेखा। तो एक रेखा अपने पास क्या है, x minus one equal to zero पहली रेखा है, x minus one equal to zero, और दूसरी रेखा हमारे पास क्या है, y plus two equal to zero. तो x minus one equal to zero हमको क्या दे रही है, x इक्वल टू वन, मतलब ये रेखा किस बिंदु से जा रही है, x इक्वल टू वन से, और ये रेखा किससे जा रही है, ये रेखा जा रही है y equal to minus two से, मतलब इन दोनों का जो क्रॉस पॉइंट है दोनों रेखाओं का वो क्या है, one comma minus two. Okay, तो ये जितना भी फैमिली होगा, जितना भी परिवार होगा रेखा का, ये वन कॉमा माइनस टू से होकर के जाएगा। ओके, तो एक तो उस तरीका हमारे पास ये भी था जिसको हमने दूसरे तरीके से देख लिया।
एक और तरीका हम देख सकते हैं कि एक और तरीका हमारे पास क्या हो सकता है, चलिए इसको भी डिस्कस कर लेते हैं, अगले पेज पर डिस्कस करते हैं। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि A x plus B Y plus C जो है, क्वेश्चन अपने पास में है कि A x plus B Y plus C equal to zero जो है एक सरल रेखा है जिसमें A B C A P में है, A comma B comma C किस में है, ए पी में है। तो इनका कहना है तो बताइए कि ये फैमिली ऑफ लाइन किस बिंदु से होके जाएगी, और आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन की बात, अब इस बार मैं ऑप्शन से चेक करूंगा। जैसे पहला ऑप्शन दिया वन कॉमा टू, तो चलो भाई एक काम करते हैं, अपन अपन तीन नंबर ऐसे कोई ले लेते हैं जो ए पी में है, तो दो चार छः ले लिया, तो मान लिया हमने दो चार छः, तो इक्वेशन क्या हो गया, दो एक्स प्लस चार वाई और plus six equal to zero, ये हो गया समीकरण। ज़्यादा से ज़्यादा इसको क्या करोगे आप, वो एल इसका दो लेके कॉमन कैंसिल कर दो, तो x plus two y plus three equal to zero. Option क्या आपके पास में, पहला है वन कॉमा टू, दूसरा है माइनस वन कॉमा टू, तीसरा ऑप्शन में क्या है आपके पास में टू कॉमा माइनस वन, और चौथा ऑप्शन आपके पास में है नन ऑफ these. चलो जी, अब क्या करते हैं, पता करना है कि किस बिंदु से होके जा रही है, तो पुट करते जाओ, चेक करते जाओ, जिसमें आंसर आएगा वही आपका आंसर होगा। तो चलिए वन कॉमा टू पे चेक करता हूँ, वन कॉमा टू पे, तो वन वन जा वन और टू टू जा फोर प्लस थ्री, चार तीन आठ, चार तीन सात एक आठ, आठ इक्वल टू जीरो। लो भाई रिजेक्ट हो गया, हो ही नहीं सकता है क्योंकि आठ का मान जीरो के बराबर होता नहीं, तो ये पहला ऑप्शन गलत आ गया। दूसरा है माइनस वन कॉमा टू, तो एक्स की जगह पे माइनस वन और वाई की जगह पे टू टू ज़ा फोर प्लस थ्री, लो तो चार और तीन सात में से एक छः आ गया, छः की वैल्यू जीरो के बराबर हो नहीं सकती है, तो दूसरा ऑप्शन भी रिजेक्ट हो गया। तीसरा option two comma minus one, तो एक्स की जगह पे टू, वाई की जगह पे माइनस वन, तो टू वन जा two plus three equal to zero. लियो भाई साहब ये भी गलत हो गया क्योंकि थ्री जीरो के इक्वल नहीं होता है, तो मतलब करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, नन ऑफ these. तो मतलब मैंने इस सवाल को करने के आपको तीन मेथड बताए हैं। ओके, इस सवाल को करने के मैंने आपको तीन मेथड बता दिए कि ये सवाल जो है तीन तरीकों से किया जा सकता है। चलिए तो इनको नोट कर लीजिए, समय दे रहा हूँ मैं आपको लिखने का, इसको नोट करिए, फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। हम्म, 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 चलिए आज के अगला टॉपिक है भाई साहब, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। तो एक तो ये आपने देख लिया, ठीक ना। अगला टॉपिक है एक यूनिवर्सल टॉपिक कह लीजिए, जो सभी आपके काम में आएगा एग्जाम्स में, जो हर एग्जाम में आता है ये, ठीक है ना। तो इसका टॉपिक का नाम क्या है, टॉपिक का नाम है equation of tangent. Yes, equation of tangent. तो आपके पास कोई भी दुनिया का टू डी कर्व हो भाई साहब, कोई भी दुनिया का टू डी कर्व हो, चाहे वो सर्किल हो, चाहे वो पैराबोला हो, चाहे वो हाइपरबोला हो या एलिप्स हो, कुछ भी हो, कुछ भी हो, एलिप्स हो, पैराबोला हो, हाइपरबोला हो, ओके, और क्या क्या होते हैं जितने भी होते हैं, है ना, इन सब में ये जो है इन सभी में ये चीज़ काम में आएगी आपके पास जो मैं आपको बता रहा हूँ, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। तो क्या है जी इक्वेशन ऑफ टेंजेंट? देखिए इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आपके पास सबसे पहले दुनिया के जितने भी अपने टू डी कर्व हैं, कौन से curve? Two D curve. Two D यानी कि द्विमीय वाले कर्व जो प्लेन में बनाए जा सकते हैं, समतलीय वक्र जिनको आप कह सकते हो हिंदी में। तो जितने भी समतलीय वक्र होते हैं ना, उनके लिए एक स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है, उनके लिए स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है। वो स्टैंडर्ड इक्वेशन आप लिख लो, आपके बहुत काम में आएगी। वो स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है A X square plus B Y square plus, plus two H X Y plus two G X plus two F Y plus C equal to zero. ये वो स्टैंडर्ड इक्वेशन है, ठीक है जी। तो ये वो स्टैंडर्ड इक्वेशन है। अब बात जानो, अगर आपको इसके किसी भी बिंदु पर क्या निकालनी है, स्पर्श रेखा, ये क्या हो सकता है? ये कुछ भी हो सकता है, ये आपका वृत्त भी हो सकता है, ये आपका पर, अति परवलय भी हो सकता है, ये आपका दीर्घवृत्त भी हो सकता है, ये आपका दीर्घवृत्त होगा, अति परवलय हो गया, वृत्त हो गया, और क्या बच गया, परवलय, परवलय भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है ये, ठीक है ना। ये आपका स्टैंडर्ड इक्वेशन। तो अगर आपको स्पर्श रेखा निकालनी है तो एक काम सबसे पहले करो कि जिस बिंदु पर स्पर्श रेखा निकालनी, किस पे बोलेगा आपको, एक्स वन वाई वन पे। तो सबसे पहले उस बिंदु को रख करके जरूर देख लेना, क्योंकि अगर वो बिंदु उस वक्र पे नहीं हुआ, जैसे ये मान लो आपको ये दिया गया कोई दीर्घवृत्त और बोल रहा है इस बिंदु पे स्पर्श रेखा निकालो, अरे भैया जब बिंदु ही नहीं है कर्व के ऊपर तो काय की स्पर्श रेखा, तो उसका आंसर क्या आ जाएगा, नन ऑफ दीस। तो पहले भैया रख करके देख लिया करो, कई बार हो सकता है धोखा दे दे सवाल। तो सबसे पहले आप क्या करो, उस पर रख करके देख लो। और अब अगर स्पर्श रेखा निकालना है किसी भी कर्व पे तो आपको एक ही काम करना है। इसके मान लो कोई भी कर्व आपको दिया गया है, ये कर्व है उल्टा सुल्टा सा, इसके किसी बिंदु x one comma y one पर स्पर्श रेखा निकालनी है। तो आपको जो मैं कह रहा हूँ आपको याद रखना है, एक्स स्क्वायर को आपको रिप्लेस करना है एक्स इंटू एक्स वन से, वाई स्क्वायर को आपको रिप्लेस करना है वाई इंटू वाई वन से, एक्स को आपको रिप्लेस करना है x plus x one by two से, वाई को आपको रिप्लेस करना है y plus y one by two से, और एक्स वाई को रिप्लेस करना है, ये थोड़ा भूल जाता है, x y one plus y x one upon two से। थोड़ा याद रखिएगा जी, यही वाला कंसेप्ट भूलता है। तो क्या है, if you want to find the equation of tangent then in either of the curve, okay, your wishing curve, it may be circle, it may be parabola, it may be hyperbola, it may be ellipse, then substitute the following values those I have given in the screen. Okay, kindly note these. So in values को आपको रख करके आप अपना इक्वेशन बड़े आसानी से आप बना सकते हैं। ये वैल्यूज़ आप यहाँ पे पुट करेंगे तो आपका इक्वेशन आ जाएगा। चलिए थोड़े देर थोड़ा एग्जाम्पल अभी लेंगे, बट पहले इसको नोट करिए, ये इंपॉर्टेंट है।
ओके, तो यहाँ पे आप एक चीज़ ज़रूर नोट कर लीजिए कि equation of the equation of tangent किस पर इक्वेशन ऑफ टेंजेंट है, ऑन कर्व। ओके, तो ये टू डी का कर्व है, है ना, क्या है, a x square plus b y square plus two h x y plus two g x plus two f y plus c equal to zero. इसमें अगर आपको कोई भी कैसा भी कर्व इस तरीके का दिया जा रहा है और अगर आपको यहाँ पर टेंजेंट की इक्वेशन निकालनी है तो आपको रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा, एक्स स्क्वायर को आपको रिप्लेस करना पड़ेगा एक्स एक्स वन से, वाई स्क्वायर को आपको रिप्लेस करना पड़ेगा वाई वाई वन से, ओके, एंड एक्स को रिप्लेस करना पड़ेगा x plus x one by two से, वाई को रिप्लेस करना पड़ेगा y plus y one by two से, एंड एक्स वाई को रिप्लेस करना पड़ेगा x y one plus y x one upon two से। तो ये बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है और इस कॉन्सेप्ट का यूज़ करके आप जो है इक्वेशन ऑफ टेंजेंट यहाँ पे निकाल सकते हैं। चलिए आगे करते हैं, इसको क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं, एक और इसका सैंपल क्वेश्चन लेते हैं। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालना आपने सीख लिया है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालना। कुछ इस तरीके के सब्सटीट्यूशन करने हैं और आपके पास में इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आ जाएगा। अरे भाई नई स्लाइड क्यों नहीं आ रही है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन और लेते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास में कि क्वेश्चन है find the equation of tangent at three comma four. Find the equation of tangent at three comma four. Okay, on the curve आपको दिया गया है, जो कर्व दिया गया है x y is equals to twelve दिया गया है। तो सो सिंपल, इसकी वर्किंग बहुत आसानी से आप कर सकते हैं, ठीक है ना। क्या करना पड़ेगा देखिए, आपके पास में आप जानते हैं equation of tangent x y equals to twelve दिया है, तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या बनेगा, x y one plus y x one upon two equals to, इसको ट्वेल्व रहने दीजिए। अब आपके पास जो पॉइंट है क्या है, थ्री कॉमा फोर, तो x into four plus y into three upon two equals to twenty four हो जाएगा। यहाँ पे सॉरी ट्वेल्व ही है अभी, ट्वेंटी फोर ऊपर जाके होगा, तो four x plus three y equals to twenty four, ये आपके पास बन गया समीकरण, ठीक है। तो four x plus three y equal to twenty four is the equation. Four x plus three y equal to twenty four जो है ये इक्वेशन बन जाएगा आपका।
डन। चलिए अगला कंसेप्ट उठाते हैं। अगला कंसेप्ट है कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट का। तो नेक्स्ट कंसेप्ट, नेक्स्ट हेडिंग डालिए, अगली हेडिंग बनाइए chord of contact, of contact, ठीक है। तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट में और टेंजेंट में क्या फ़र्क होता है? देखिए टेंजेंट में ये फ़र्क होता है कि टेंजेंट में जो पॉइंट होता है, टेंजेंट में जिस पॉइंट पर आप टेंजेंट निकालते हैं वो हमेशा कर्व के ऊपर बैठा होगा। तो शॉर्ट ट्रिक करके लिख लीजिए, जहाँ पे भी आपने लिखा है कि point P X one Y one जो होगा, एक्स वन वाई वन जो होगा वो कर्व के ऊपर बैठा होगा, कर्व के ऊपर, मतलब जिस पॉइंट की आप बात कर रहे हैं उस कर्व के ऊपर होगा, लाई करेगा, लाइज अपॉन द कर्व, ये बात है। मतलब वो कर्व पर जो होगा वो पॉइंट लाई करेगा, ठीक है। और अब बात करते हैं किसकी, हम कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट की। कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट, तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट तब बनेगी जब आप जो है एक्सटर्नल पॉइंट से, एक्सटर्नल पॉइंट से आप ड्रॉ करोगे। तो मतलब ये जो होगा कर्व पर लाई नहीं करेगा, कर्व पर लाई नहीं करेगा, ये भी नोट कर लें, ओके। मतलब ये कर्व के हमेशा बाहर होगा। तो जैसे सर्किल के केस में तो आपको बहुत ज़रूरी है चेक करना कि ये सर्किल के बाहर है या नहीं है, क्योंकि सर्किल के केस में इसे बाहर ही होना चाहिए, है ना, तभी ये कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बना पाएगा। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ डायग्राम के माध्यम से, तभी आप इसको समझ पाएंगे। देखिए जैसे ही अपने पास में ये सर्किल बना हुआ है, ओके, अगर आप स्पर्श रेखा की बात करते तो यहाँ पर स्पर्श रेखा होती तो ये तो आप डायरेक्टली निकाल लेते, बट कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट में ये पॉइंट हमेशा बाहर होना चाहिए। तो ज़रूर चेक करिएगा सर्किल की स्टैंडर्ड इक्वेशन यूज़ करके कि ये पॉइंट्स बाहर है कि नहीं है। तो यदि ये बाहर है तभी आप यहाँ से देखिए, जैसे आपने ये एक सीकेंट खींची और ये एक सीकेंट खींची, ओके, तो खैर ये तो सीकेंट हो गई, मैं गलत जगह चला गया। कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट मतलब कि दो आपकी टेंजेंट होती हैं उनको ज्वाइन करने वाला पॉइंट, ये कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट नहीं हो गया, ये तो कुछ और ही बन गया, ये ध्रुव ध्रुवी वाला कॉन्सेप्ट आ जाएगा, ये ये अलग जगह चले गए हम, एक्सक्यूज मी। चलिए चलिए रिज्यूम करते हैं, आगे करते हैं क्लास को। तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बनाते समय आपको जो मेन चीज़ है वो ये ध्यान रखनी है कि जो पॉइंट है वो आपके गिवन कर्व के बाहर होना चाहिए। स्पेशली सर्कल के केस के जब क्वेश्चन आते हैं तो आपको देखना पड़ेगा कि जो पॉइंट है वो कर्व के बाहर है या नहीं है। अब मैं इसको डायग्राम बना के एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखिए आपने देखा कि जब मैंने टेंजेंट बताया तो टेंजेंट के केस में आपने देखा कि जो पॉइंट है पर्टिकुलरली वो उस सर्कल के ऊपर लाई करना चाहिए, बट कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट में वो पॉइंट एक्सटर्नल दिया रहता है। तो जैसे सपोज ये पॉइंट आपको दिया है P x one comma Y one, okay, और यहाँ से ये दो टेंजेंट जाएँगी और दो टेंजेंट को मिलाने वाली कॉर्ड को हम कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट कहते हैं। जो इसके टच पॉइंट होते हैं उसको मिलाने वाली कॉर्ड को हम कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये पैराबोला है, अब पैराबोला में आपने यहाँ से एक टेंजेंट ये चली गई, एक टेंजेंट ये चली गई, टच कर दिया यहाँ पे, तो ये जो बनेगी इसको आप क्या बोलेंगे, इसको आप कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बोलेंगे, जो इसके दो टच पॉइंट को मिला करके जाती है। मतलब दो टेंजेंट जिन बिंदुओं पर मिलती हैं, जिन पॉइंट्स पे मिलती हैं, उन पॉइंट को ज्वाइन करके जो कॉर्ड जाती है उसको कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बोलते हैं। तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बनाने का भी सेम रूल है जो आपने अभी टेंजेंट का पढ़ा। क्या करते हैं कि एक्स स्क्वायर को रिप्लेस करते हैं एक्स एक्स वन से, वाई स्क्वायर को रिप्लेस करते हैं वाई वाई वन से, एक्स को रिप्लेस करते हैं x plus x one upon two से, वाई को रिप्लेस करते हैं y plus y one upon two से, ठीक है, और किसको, एक्स वाई को रिप्लेस करते हैं x one y plus x y one upon two से। तो ये रूल्स याद रखिएगा। बस एक चीज़ है मेन चीज़ कि कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट में जो पॉइंट होता है वो बाहर होता है, बाकी रूल सेम लगते हैं। ओके, जो आपके टू डी इक्वेशन को कन्वर्ट करने के लिए रूल सेम लगते हैं। एक्स जो होता है एक्स एक्स वन में कन्वर्ट होता है x square, y square y y one में कन्वर्ट होता है, एक्स जो होता है वो कन्वर्ट हो जाता है x plus x one y two में, वाई जो कन्वर्ट हो जाता है वो होता है y plus y one by two में, और एक्स वाई कन्वर्ट हो जाता है x y one plus y x one upon two में। तो इसमें एक्स वाई बस भूलता है, बाकी तो सब कुछ नहीं भूलते हैं, बाकी तो सारे ईजी हैं, तो ध्यान रखिएगा इसका। चलिए तो आगे बढ़ते हैं।
ठीक है सर।
देखिए एक एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ। आपको कहा गया है कि find the chord of the contact. Question लिख देता हूँ मैं आपको। चलिए क्वेश्चन लिखिए। क्वेश्चन है find chord of contact from point one comma three to the circle. Okay ठीक है, तो आपको वन कॉमा थ्री से एक सर्किल दिया गया है, वन कॉमा थ्री से आपको इस पर निकालना है कि कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट क्या होगी, मतलब दो टेंजेंट खींचनी है और उनकी फिर ये कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट आपको निकालनी है।
अनिल सर नमस्कार।
नमस्कार।
तो देखिए यहाँ पे chord of contact one comma three पे निकालनी है और आपके पास जो सर्कल का इक्वेशन मैं दे रहा हूँ वो है x square plus y square plus two x plus four y plus four y minus one equal to zero. तो जैसे चार ऑप्शन में अगर एक ऑप्शन दिया है नन ऑफ these, चार ऑप्शन में आपको एक ऑप्शन दिया गया नन ऑफ these, तो सबसे पहले देख लीजिए कि ये सर्कल कहीं अंदर तो नहीं है, क्योंकि अगर सर्कल अंदर हुआ तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बनना पॉसिबल नहीं है। तो सबसे पहले सर्कल की पोजीशन देख लीजिए कि कहीं सर्कल अंदर तो नहीं है। तो सर्कल की पोजीशन निकालने के लिए क्या करते हैं, हम सर्कल के पॉइंट को इस पर पुट करते हैं। तो x की जगह वन है, वन का स्क्वायर वन, थ्री का square nine, two into one two, और वैसे साफ साफ दिख रहा है कि वन कॉमा थ्री सारे के सारे पॉजिटिव हैं और वन इसका कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा, मतलब ये जो पॉइंट है बाहर है। ओके, पॉइंट पुट करने के बाद जो एक्सप्रेशन बनती है लेफ्ट वाली एक्सप्रेशन, इसको मैं नाम देता हूँ एस वन। तो S one greater than zero है, मतलब ये जो पॉइंट है वो आउट है, बाहर है। तो अब इसके बाद इसका कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बनाना बहुत ही सिंपल है। कैसे बनाएंगे देखिए, यहाँ पर आपको रखना है एक्स स्क्वायर की जगह x x one, Y square की जगह y y one, two x की जगह two x plus x one by two, okay, और प्लस फोर वाई की जगह y plus y one by two और माइनस का वन इक्वल टू ज़ीरो। चलिए एक्स वन वाई वन आपके सामने क्या पॉइंट दिए, one comma three, X one की जगह वन है तो ये हो जाएगा एक्स, वाई वन की जगह थ्री है तो ये हो जाएगा three y plus two by two से टू से टू कैंसिल हो गया, यहाँ पे कितना आ गया एक्स प्लस वन और टू से ये भी कैंसिल हो गया, टू ब्रैकेट में वाई प्लस थ्री माइनस का वन। ओके, नमस्कार सर, माइनस का वन इक्वल टू ज़ीरो। तो x प्लस थ्री वाई, तो ये x प्लस एक्स कितना हो गया टू एक्स, और two y plus three y हो जाएगा फाइव वाई, और एक प्लस दो तिया छः एक सात, और सात में से एक गए प्लस का छः बराबर जीरो। ये आ गया कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट, ठीक है ना, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट यानी स्पर्शी जीवा का समीकरण। इसको लिख लेंगे हिंदी में, हिंदी में इसे बोलते हैं स्पर्शी जीवा या स्पर्श जीवा का समीकरण। तो इस तरीके से हम स्पर्श जीवा का समीकरण निकालते हैं। आपको हमने बताया कि ध्यान रखिएगा कि बिंदु जो है वो अंदर होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन उठाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास है find chord of contact from the point one comma two. TGT में पूछा गया क्वेश्चन है, find chord of contact from one comma two to the circle x square plus y square equal to twenty five. आपके पास समीकरण है x square plus y square equal to twenty five और आपको वन कॉमा टू से कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट मिलानी है।
तो देखिए सबसे पहले ये देखिए इस समीकरण को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लीजिए, x square plus y square minus twenty five equal to zero, S equal to zero की फॉर्म में लिख लीजिए, क्योंकि आपको पता करना है कि दिया गया पॉइंट अंदर है, बाहर है, ऊपर है। अब एक काम करिए, एस वन निकालिए। एस वन मतलब एक्स की जगह पे एक्स वन, वाई की जगह पे वाई वन, तो एक्स वन का square plus y one square minus twenty five. चलो एक्स वन की जगह कौन है, वन, वन का स्क्वायर वन प्लस चार माइनस ट्वेंटी फाइव, तो पाँच माइनस ट्वेंटी फाइव माइनस का ट्वेंटी लेस देन जीरो, मतलब जो बिंदु है वो सर्कल के अंदर बैठा हुआ और सर्कल के अंदर बैठा हुआ है, तो स्पर्शी जीवा यहाँ पर संभव नहीं है, तो स्पर्शी जीवा यहाँ पे संभव नहीं है। तो इसका आंसर डी वाला था, नन ऑफ these. चलिए ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पे कॉमन कॉर्ड जो है, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट जो है, ये संभव यहाँ पे नहीं होगी।
समझ में आ गया सर।
जी सर, धन्यवाद। अब देखिए एक चीज़ और है, अब हम बात करते हैं तीसरा अगला हमारा कंसेप्ट आता है जिसका नाम है ध्रुव एवं ध्रुवी। ध्रुव एवं ध्रुवी, ठीक है ना। तो ध्रुव एवं ध्रुवी, ध्रुव को क्या बोलते हैं, पोल, और ध्रुवी क्या होती है, पोलर। तो पोल एंड पोलर की बात कर रहे हैं कि पोल एंड पोलर भी कैसे बनते हैं, ऐसे ही बनते हैं, इसी इक्वेशन से बनते हैं pole and polar, same equation से। X square plus y square plus two g x, पहले two h x y plus two g x plus two f y plus c equal to zero. ये आपके पास कोई टू डी टू डाय मतलब कि द्विघातीय, द्विघातीय नहीं बोलेंगे इसको, व्यापक समीकरण है दो घात का। हाँ, दो घात का व्यापक समीकरण आपके पास दिया गया है। तो अगर आपको इसको ध्रुव एवं ध्रुवी निकालना है तो भी आपको सेम वही फॉर्मूला पुट करना है जो आप पढ़ करके आए हैं। अभी तो मैंने आपको बताया है कि एक्स स्क्वायर की जगह x x one, y square की जगह वाई वाई वन, एक्स की जगह x plus x one upon two, y की जगह आपको y plus y one upon two, और एक्स वाई की जगह हो जाएगा आपके पास x y one plus y x one upon two. Same चीज़ें आपको मतलब यहाँ पे पुट करनी है अगर आपको ध्रुव और ध्रुवी भी निकालना है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि ध्रुव और ध्रुवी क्या होता है। हम्म, ध्रुव और ध्रुवी क्या हुआ करता है पहले आप देख लीजिए कि जैसे ही आपके पास में वृत्त है, ठीक है, और <clears throat> इस वृत्त से आपने दो छेदक रेखाएँ यहाँ पे खींची हैं, एक ये छेदक रेखा है और एक ये छेदक रेखा है, ठीक है, एक छेदक रेखा ये है और एक छेदक रेखा ये है। अब देखिए इन बिंदु को, इन बिंदुओं से जाने वाली जो स्पर्श रेखा होगी, इन बिंदुओं से जाने वाली जो स्पर्श रेखा होगी ये कुछ इस तरीके से जाएगी यहाँ से, ठीक है, और यहाँ पर ये जो बिंदु है इनको जो जाने वाली स्पर्श रेखा होगी वो कुछ इस तरीके से जाएगी, ठीक है, ये देखिए, तो यहाँ पर ये वाली स्पर्श रेखा है, यहाँ पर ये वाली स्पर्श रेखा है। ये इसको मान लीजिए इस बिंदु को ए बी और इसको ए डैश और इसको बी डैश। तो ये जो बिंदु होता है इसको हम बोलते हैं पोल, यानी कि ध्रुव, इसको हम ध्रुव बोलते हैं। और ये जो रेखा होती है इन दोनों के, देखिए यहाँ पर जो स्पर्श रेखाएँ मिल रही हैं, ये स्पर्श रेखा इन दोनों के कट पॉइंट का बिंदु पथ जो होता है, इसे, इस बिंदु पथ को बोलते हैं ध्रुवी। तो ये भी क्या है, ये भी एक सरल रेखा है। तो ध्रुवी का इक्वेशन आपको निकालने को आता है। तो जिस बिंदु से आप ये दोनों छेदक रेखा डालते हैं वो ध्रुव कहलाता है, और उसके बाद जो छेदक रेखा डाली उन छेदक बिंदुओं पर जो स्पर्श रेखाएँ मिली उनके स्पर्श रेखाओं के कटान बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखा का जो बिंदु पद होता है, कटान बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा का जो बिंदु पद होता है उसको अपन क्या बोलते हैं, उसको अपन बोलते हैं ध्रुवी। ठीक है, तो इसको अपन ध्रुवी बोला करते हैं। तो ये हो गई अपनी बात भाई ध्रुव की और ध्रुवी की। तो ध्रुवी का समीकरण भी निकालने का सेम तरीका है, x square plus y square plus two h x y plus two g x plus two f y plus c equal to zero का समीकरण दिया हो तो जो प्रोसेस आप अभी तक करते आए थे वही प्रोसेस आप करते जाइए, उसी विधि से ध्रुवी का समीकरण भी निकल जाएगा। तो लिख लीजिए, ध्रुवी का समीकरण भी ऊपर दिए गए फॉर्मूले से ही, ऊपर दिए गए सूत्र से ही बनेगा। ठीक है ना, तो ध्रुवी का समीकरण भी ऊपर दिए गए सूत्र से ही बनेगा। चलिए देखिए, एक क्वेश्चन करते हैं, किसी पोलर निकालने का कोई क्वेश्चन करते हैं हम लोग। एक क्वेश्चन कर लेते हैं सिंपल सा। Find the equation of the polar of the curve x square plus three x plus two y plus one equal to zero. लिखिए क्वेश्चन क्या है, find the equation of the polar, polar यानी कि ध्रुवी, polar of the curve कर्व कर्व आपके पास दे रहा हूँ मैं। X square plus three x plus two y plus one equals to zero with respect to point four comma two. ये देखिए तो फोर कॉमा टू ये वो बाहरी बिंदु है जिससे आप ध्रुवी निकाल रहे हैं, तो ये आपका बन जाएगा ध्रुव, और आपको इससे इस कर्व पर ध्रुवी निकालना है। चलिए ध्रुवी निकाल करके बताइए आप लोग कितना होगा समीकरण, बताइए प्लीज़।
सर पहले इसको कन्वर्ट कर लेंगे, जैसे x की जगह पे x x1 लिख लेंगे।
हाँ सर, वो आप सब कुछ करके मेरे को आंसर बताइए, कॉपी पेन में लगाइए सर।
Okay sir.
हाँ सर बोलिए sir answer.
Eleven x plus two, eleven x plus two y plus sixteen.
बिल्कुल सही sir, eleven x plus two y plus eighteen equal to zero, correct answer है eleven x plus two y plus eighteen equal to zero, और प्रोसेस वही है। चलिए अब मुझे बताइए कि क्या अगला सवाल है कि क्या वृत्त के अंदर के अंदर पोल से क्या ध्रुवी बनाई जा सकती कि नहीं बनाई जा सकती? क्या वृत्त के अंदर जो है यदि कोई बिंदु हो तो उससे ध्रुवी बनाई जा सकती कि नहीं बनाई जा सकती? देखिए बिल्कुल बनाई जा सकती है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मान लीजिए यहाँ पर कोई पोल है, तो पोल से जो है आप जो है यहाँ पर
बना दिया।
पोल से आप जो है यहाँ पे दो कॉर्ड ले लीजिए, दो जीवाएँ ले लीजिए। सपोज आपने एक जीवा ले ली है, ये इस बिंदु से होके जाने वाली एक जीवा आपने ये ले ली है और एक जीवा आपने इस तरीके से ये ले ली। इसका नाम दे दीजिए, पहली जीवा का नाम ए बी और इसका नाम ए डैश बी डैश। तो ये वो बिंदु P है जिसको हम ध्रुव बोलते हैं। अब हमने क्या बताया था कि आप जो है इसकी दो टेंजेंट हैं जहाँ पे मिल रही हैं, उनका मिलान बिंदु को आपको मिलाना है, ठीक है ना। तो हम दोनों की टेंजेंट देखते हैं कहाँ पे मिल रही हैं। तो एक हमारे पास जो है इसकी जो टेंजेंट होगी ये यहाँ जा रहा है इस तरीके से, और ये जो टेंजेंट है इसका ये वाला हिस्सा वो यहाँ कहीं पे आ रहा है, ये देखिए। तो भैया एक तो अपने पास पे पॉइंट ये मिल गया, इसका नाम है क्यू डैश। अब दूसरा देखिए यहाँ पर टेंजेंट इसकी जा रही है इस तरीके से, ये यहाँ पे जाएगा, और दूसरा जो है ये इस तरीके से यहाँ पर कहीं पर आएगा। ये देखिए स्केल मेरे पास है नहीं, अगर मैं चाहूँ तो स्केल इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर लिया जाए रूलर का। चलो भाई साहब आ जाओ, स्केलर का यूज़ कर लेते हैं, ये लीजिए जी। चलिए तो स्केल रख दी हमने अब, और ये हमने खींच दिया, स्केल आ गई है, ठीक है। ठीक है, अब देखिए ये दो बिंदु हमारे पास मिल गए हैं, एक मिल गया है Q और एक मिल चुका है Q dash. दोनों को मिला दीजिए तो ये हमारे पास क्या बन गई है, ये बन चुकी है ध्रुवी। तो याद रखिएगा कि ध्रुवी के लिए कोई बाध्यता नहीं है कि बिंदु अंदर हो या बाहर हो, मगर जो आपको मैंने अभी इसके पहले बताया स्पर्श जीवा के लिए बाध्यता है, है ना, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट, उसके लिए बाध्यता है कि बिंदु जो होगा वो वक्र के बाहर होगा। तो लिख लीजिए कॉपी में कि ध्रुवी के लिए, ध्रुवी के लिए, ध्रुवी के लिए, ध्रुव के लिए यह बाध्यता नहीं है, यह बाध्यता नहीं है कि वह वक्र के अंदर हो या बाहर। मतलब वो वक्र कहीं भी हो सकता है, अंदर बाहर कहीं भी हो सकता है, ध्रुव जो है कहीं भी हो सकता है। मगर जब भी मैंने आपको बताया था कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट जो है, है ना, तो स्पर्शी जीवा जो थी उसके लिए बाध्यता थी कि वो जो पॉइंट है वो बाहर ही होना चाहिए। तो एक कंसेप्ट ये हो गया क्लियर। चलिए अगले कंसेप्ट की तरफ चलते हैं, ठीक है ना। अच्छा एक चीज़ और नोट कर लीजिए, रटने वाला फैक्ट है कि अगर ध्रुव वृत्त के ऊपर है तो ध्रुवी क्या होती है, स्पर्श जीवा ध्रुवी होती है। ये नोट कर लीजिए, अगर ध्रुव वृत्त के ऊपर है तो ध्रुवी स्पर्श जीवा ही, स्पर्श जीवा नहीं, स्पर्श रेखा, स्पर्श जीवा तो अलग चीज होती है, स्पर्श रेखा ही होगी। If the point is lying on the circle then the tangent will be its polar. Okay, if the point lying on the circle then the tangent will be its polar. Note कर लीजिए, ये सकता है ये पॉइंट आ जाए कि अगर ध्रुव के ऊपर है तो निकालो। If point lying on circle then tangent will be its polar. Polar यानी कि ध्रुवी, क्योंकि देखिए आपके दोनों के समीकरण एक ही आएँगे, ध्रुवी के और ध्रुव के दोनों के ही समीकरण एक ही आएँगे उस स्थिति में, तो गलत आप कर भी नहीं सकते। अगर आपको समीकरण निकालने को बोला तो गलत आप नहीं कर सकते। हाँ, अलग से पूछ लिया अगर कि बताइए ध्रुवी क्या होगी, स्पर्श रेखा होगी, स्पर्श रेखा के अलग होगी, तो फिर आपको वहाँ पे परेशानी हो सकती है, बट बाकी केसेस में कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए, तो ये कंसेप्ट आपका हो गया। अब चलिए कुछ ट्रिक्स लिख लीजिए। ट्रिक्स में क्या मैं आपको बता रहा हूँ, ट्रिक्स में हेडिंग डालिए, ट्रिक्स में लिखिए स्पर्श रेखा की शर्त, रेखा होने की शर्त, condition to be a tangent. Okay, so condition to to be a tangent. मान लीजिए मेरे पास कोई रेखा है y equal to m x plus c, और आपके सामने मैं अलग-अलग कर्व दे रहा हूँ, उन पर एम एक्स प्लस सी दिए गए वक्रों पर स्पर्श रेखा होगी यदि, ठीक है, तो आपके पास जो वक्र मैं दे रहा हूं इनमें स्पर्श रेखा होगी यदि। पहला वक्र मैं आपके सामने दे रहा हूं क्या, x square plus y square equal to a square. तो याद रखिए अगर x square equal to y square equal to a square पर स्पर्श रेखा होगी तो c is equal to होता है plus minus a under root one plus m square. ये होती है कंडीशन किसके लिए, वृत्त के लिए। तो मेरे को कैसे याद रहती है, मैं सी स्क्वायर के फॉर्म में याद रख लेता हूँ। C square equal to a square bracket में one plus m square, one plus m square, ठीक है ना। C square to a square one plus m square.
तो यहाँ से अगर आपके पास जो है स्पर्श रेखा जो है वृत्त पर स्पर्श रेखा है, कोई सरल रेखा, ये कोई सरल रेखा है, और यदि यह वृत्त पर स्पर्श रेखा तो इसकी कंडीशन होगी c square equal to a square one plus m square या c equal to plus minus a under root one plus m square. Plus minus लगाना मत भूमिएगा, भूलिएगा, कई बार प्लस माइनस पर ही सवाल आ जाता है। अब यदि देखिए, यदि स्पर्श रेखा का समीकरण आपको पूछ लिया जाए, m आपके पास पता हो आप c निकाल लेंगे, m आपको गिवन हो आप c निकाल लेंगे तो स्पर्श रेखा का समीकरण हो जाएगा y is equal to m x plus c। तो y is equal to m x plus c की वैल्यू कितनी है, plus minus a under root one plus m square. Note कर लीजिए स्पर्श रेखा का समीकरण y equal to m x plus minus a under root one plus m square. ठीक है, एक मिनट का टाइम लीजिए और इसको नोट कर लीजिए आप लोग सभी लोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्पर्श रेखा का समीकरण।
नोट कर रहे हैं साथ में सर।
बिल्कुल नोट कीजिए सर। चलिए लिख लिया,
हाँ जी सर, हो गया।
अगले की तरफ चलते हैं। अगला कंसेप्ट देखिए। अगला कंसेप्ट है, अगर आपके पास y square equal to four a x परवलय है, y square equal to four a x आपके पास परवलय है और इस पर कोई रेखा y equal to m x plus c स्पर्श रेखा है, कंडीशन वही है, अगर y equal to m x plus c स्पर्श रेखा है तो इसका याद कर लीजिए c equal to a upon m। ठीक है, अगर y square equal to four a x है और y equal to m x plus c स्पर्श रेखा है तो इसके लिए c equal to a upon m। और अगर आपके पास परवलय है y square equal to minus four a x, ठीक है, तो कंडीशन बनेगी c equal to minus a by m। दोनों को नोट कर लीजिए, y square equal to four a x है परवलय, ओके, परवलय y square equal to four a x है, तो आपके पास कंडीशन क्या बनेगी, c equal to plus का ए बाई एम, और y square equal to minus four a x है तो कंडीशन बनेगी c equal to minus a by m।
<clears throat> Y square equal to minus four x है तो कंडीशन बनेगी c equal to minus a by m. अगली कंडीशन देखिए, अगर आपके पास परवलय है x square equal to four a y, ठीक है ना, ऊपर की ओर जाता है परवलय ये, तो x square equal to four a y है और इस पर y equal to m x plus c स्पर्श रेखा है, तो बड़ी ये कंडीशन अजीब सी आती है। इसमें होता है c equal to a m square, याद रखिएगा c equal to a m square, वो भी माइनस का, c equal to minus a m square, c equal to minus a m square, यहाँ माइनस लगा लीजिएगा। और अगर आपके पास है परवलय x square equal to minus four a y, x square equal to minus four a y, और अगर इस पर आपके पास y equal to m x plus c स्पर्श रेखा है तो उसकी कंडीशन होगी c equal to positive a m का स्क्वायर। तो बड़े अच्छे से बना लीजिए, इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है। तो अगर y square x square equal to plus four a y है तो c इक्वल टू इसमें होता है minus a m square, okay, और एक्स स्क्वायर इक्वल टू अगर माइनस फोर ए वाई है तो c square, c equal to होता है कितना, a m square, a m square. तो ये चार महत्वपूर्ण पॉइंट हो गए हैं अपने किससे रिलेटेड, परवलय से रिलेटेड, पैराबोला से रिलेटेड। अब आइए चलते हैं एलिप्स की तरफ और हाइपरबोला की तरफ चलेंगे। ठीक है, एलिप्स और हाइपरबोला की तरफ चल रहे हैं तो एलिप्स अगला पॉइंट डिस्कस करते हैं। देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि वृत्त के केस में होता है c square equal to a square one plus m square, ठीक है ना। सी स्क्वायर इक्वल टू होता है कितना, a square one plus m square. अब यदि इसको आप देखें, इसको यदि ओपन कर दें तो c square equal to a square plus m square a square, c square equal to m square a square plus a square. इसको उल्टा कर दें यदि लिखें तो m square a square plus a square. ये मैं क्या बता रहा हूँ, मैं आपको याद करने का तरीका बता रहा हूँ क्योंकि आप भूल जाओगे और वृत्त आपको याद दिला देगा, वृत्त जो है आपको याद दिला देगा, ठीक है ना।
यदि आप एलिप्स देखना चाहते हैं, दीर्घवृत्त देखना चाहते हैं कि दीर्घवृत्त में स्पर्श रेखा का केस क्या होगा, तो याद रखिए यहाँ पर ए स्क्वायर की जगह बी स्क्वायर आता है, बस। तो C square equal to A square M square plus B square, C square equal to A square M square plus B square. आपके पास यदि दीर्घवृत्त है x square upon A square plus y square upon B square equal to one, यदि कोई दीर्घवृत्त है तो इस पर यदि कोई स्पर्श रेखा है y equal to m x plus c, तो कंडीशन क्या बनेगी, c square equal to A square m square plus B square. अब स्पेशल केस देखिए, अगर a इक्वल टू बी ले लो, अगर आप a इक्वल टू बी ले लेते हो तो ये वृत्त बन जाएगा। तो वृत्त बनने के लिए क्या कंडीशन हो जाएगी, A square M square plus A square, वही पुरानी कंडीशन आ गई। तो कुल मिलाकर के हमें यहाँ पे ये चीज़ समझ में आ रहा है कि जहाँ पर ए स्क्वायर था वहाँ पे अपन को बी स्क्वायर ऐड कर देना है, बस इतना आपको याद रखना है कि जहाँ पर ए स्क्वायर है वहाँ पर आपको बी स्क्वायर ऐड कर देना पड़ेगा। तो सी स्क्वायर इक्वल टू एक बार फिर से मैं लिख देता हूँ, अगर आपके पास दीर्घवृत्त है, अगर आपके पास कोई दीर्घवृत्त है x square upon A square plus y square upon B square equal to one और इस पर रेखा है y equal to m x plus c, तो इसके स्पर्श रेखा होने का प्रतिबंध होगा, इसकी कंडीशन होगी स्पर्श रेखा टेंजेंट होने की c square equal to A square M square plus B square, ठीक है ना। C square equal to A square M square plus B square, तो c equal to plus minus under root A square M square plus B square. Note कर लीजिए पूरी कथा जो हमने आपको अभी बताई, इसको सरल भाषा में अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। यस, तो c square equal to A square M square plus B square, c बराबर plus minus over root A square M square plus B square. अब इसके बाद बचता है क्या, अतिपरवलय। तो अतिपरवलय के कंडीशन में देखिए थोड़ा सा फर्क आता है, यहाँ पे माइनस आ जाता है। तो थोड़ी सी टेक्निकलिटी आपको लगानी है कि x square upon A square minus y square upon B square हो जाता है। तो एक काम करो, यहाँ पे इसको प्लस करो, यहाँ पे माइनस कर दो, लो खेल खत्म हो गया। मतलब जहाँ पर पहले बी स्क्वायर आ रहा था वहाँ पे माइनस बी स्क्वायर आएगा। तो क्या कंडीशन बन जाएगी, अगर आपके पास समीकरण है x square upon A square minus y square upon B square equal to one, तो c square equal to A square M square minus का बी स्क्वायर। नोट कर लीजिए इसको भी। तो c square equal to A square minus M square minus b square, x square upon a square minus y square upon b square equal to one type का अगर अति परवलय है तो उस समय कंडीशन बनेगी c square equal to a square m square minus b square, और ओवर रूट ले लेंगे तो plus minus under root a square m square minus का बी स्क्वायर। तो जहाँ पे प्लस बी आ रहा था वहाँ पे माइनस बी आ गया है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है, अति परवलय दो प्रकार के होते हैं। अब यदि मान लीजिए पहले आपने देखा x square upon a square minus y square upon b square equal to one, मतलब इसमें बी स्क्वायर निगेटिव में जा रहा था। अगर इसका उल्टा हो जाए तो x square upon a square minus y square upon b square equal to one, ये तो वही था ना, x square upon a square minus y square upon b square. तो इसका उल्टा कर देंगे तो कैसे बन जाएगा, इसको यदि उल्टा कर दें तो y square upon b square minus x square upon a square equal to one. Conjugate axis मतलब कंजुगेट हाइपरबोला दूसरा हो गया। अब इसका जो अनुप्रस्थ अक्ष है वो वाई अक्ष के अनुदिश है और इसकी जो संयुग्मी अक्ष है वो एक्स अक्ष के अनुदिश है। तो क्या परिवर्तन हो जाएगा इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। पहले क्या हो रहा था, पहले हो रहा था c square equal to c square equal to a square m square minus का बी स्क्वायर, क्योंकि ये माइनस किसके पास था, बी के पास था। अब ये माइनस जो है c square equal to a square m square minus b square था। अब इसके लिए देखिए क्या रूल हो जाएगा, अब यहाँ पर रूल हो जाएगा c square equal to b square minus a square m square, just इसका उल्टा हो गया, ठीक है ना। इसको नोट कर लीजिए कि यदि आपके पास हाइपरबोला है y square upon b square minus x square upon a square equal to one, तो जो c का c का स्क्वायर का मान होगा वो हो जाएगा b square minus a square m square. तो इसको याद करने की ट्रिक कुछ इस तरीके से याद कर सकते हो कि लेफ्ट साइड में आपने माइनस साइन का निगेटिव कर दिया तो इधर भी ये पूरा का पूरा माइनस साइन निगेटिव हो गया। पहले क्या रहा था a square m square minus b square, अब यहाँ पे आएगा b square minus a square m square. तो एक बार नोट कर लीजिए इसको कि अति परवलय यदि आपके पास x square upon b square minus y square upon, उल्टा बोल गया सॉरी मैं, y square upon b square minus x square upon a square equal to one है, तो कंडीशन क्या बनेगी, कंडीशन बनेगी c square equal to b square minus A square M square, ठीक है ना। तो इतना एक, एक कंसेप्ट यहाँ पे एक तरीके से पहचान ये बन रही है कि जो आगे होगा वो आगे लिखा जाएगा और बाद वाले में ए स्क्वायर लिख दिया जाएगा। देख लीजिए, चाहे x square upon A square minus Y square upon B square equal to one बना था, तो क्या लिखा था आपने, A C square equal to A square minus B square M square, और फिर आपने Y square upon B square minus X square upon A square equal to one लिखा, तो क्या लिखा, C square equal to B square minus A square M square. तो ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा, ये थोड़ी सी हेल्प हमारी कर रहा है, ठीक है ना। जो आगे आए उसको पहले लिख दो और बाकी फिर उसके साथ एम स्क्वायर का गुणा करके उसको पीछे माइनस कर दो, ये एक कंसेप्ट बन गया। बोलिए मित्रों, समझ में आ रहा है, क्लियर हो रहा
जी सर क्लियर है।
जी? चलिए, एक तो ये आपके पास में सामान्य तरह के जो परवलय थे, अति परवलय थे, देख लिए। अब देखिए विशेष प्रकार के कुछ स्पेशल, स्पेशल टाइप के वृत्त, परवलय, अति परवलय क्या होगा। तो जैसे आपके पास समीकरण है x minus H का स्क्वायर प्लस y minus के का square equal to R square, ये आपके पास है। ए स्क्वायर ले लो क्योंकि पिछला समीकरण अपन ने ए पे बनाया है। तो अभी देखिए h कॉमा के आपके पास पहले क्या था, जीरो था, तब समीकरण था x square plus Y square equal to R square A square, और हमने बताया था C square equal to A square bracket में वन प्लस एम स्क्वायर। ये कंडीशन मैंने बताई थी C square equal to A square bracket में वन प्लस एम स्क्वायर, तो C equal to plus minus A under root one plus M square, ये तब थी। अब क्या है, एक चीज रट लीजिए, k माइनस एम एच, बस आपको यहाँ पे k माइनस एम एच सब में जोड़ना है, सब में आपको k माइनस एम एच जोड़ना है। तो इस समय जो कंडीशन बनेगी c equal to k minus M H, k ये वाला, h ये वाला, और बाकी plus minus a under root one plus M square, यही है, ठीक है ना। तो नोट कर लीजिए, आपके पास यदि वृत्त है, आपके पास में कौन सा वृत्त है, x माइनस एच का स्क्वायर प्लस y माइनस के का square equal to A square, तो कंडीशन क्या बनेगी, वही c इक्वल टू हो जाएगा k माइनस एम एच, ये ऐड हो जाएगा, और plus minus a under root one plus M square, बिल्कुल सिंपल। अगला देखिए, आपके पास परवलय मैंने पढ़ाया था y square equal to four A x, तो मैंने क्या बताया था, c equal to A upon m, c equal to A upon m, ये बताया था मैंने। तो अब यदि आपके पास में परवलय का बिंदु h कॉमा के है तो परवलय का समीकरण क्या होगा, y माइनस के का square equal to four a bracket में x minus h, y minus k का square equal to four a bracket में x माइनस एच, तो जिसका अपन ने परवलय का जो शीर्ष है शिफ्ट कर दिया है h कॉमा के पर, तो अब क्या बनेगा देखिए, c इक्वल टू क्या मैंने कहा क्या जोड़ना है, k माइनस एम एच, तो यहाँ पे k माइनस एम एच और plus a upon m, note करिए इसको भी, k माइनस एम एच और प्लस का a upon m, k minus M H का ख्याल रखिए और plus, plus a upon m, ये तो पहले का था ही। और दूसरा यदि मैं बोलूँगा y माइनस के का whole square equal to minus four a x minus h, मतलब कुछ नहीं माइनस लगा दिया यहाँ पे, y square equal to four a x था तो आपको याद था मैंने क्या किया था, y square equal to minus four a x, यहाँ भी माइनस, एक सेकेंड, यहाँ भी माइनस आ गया था तो यहाँ भी क्या आ गया था माइनस, मतलब y square equal to minus four a x के लिए क्या आ गया था, c equal to minus a upon m. तो क्या परिवर्तन हो जाएगा यदि मैं यहाँ पे ले लेता हूँ तो यहाँ भी क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। तो नोट करिए y square equal to minus four a x minus h होगा तो c इक्वल टू के माइनस एम एच और माइनस का ए अपॉन एम। इतने फार्मूले हैं इसके कोनिक सेक्शन के और त्रिभुजों के गुणधर्म के, इनको लिख करके सामने रख लीजिए तभी संभव है कि ये याद हो पाए। मैं भी बता रहा हूँ आपको तो मेरे पास कहीं लिखे हुए हैं तो मैं बता रहा हूँ, ऐसा मानिए मेरे को स्वयं ये याद नहीं हो पाए हैं अभी तक, लिखे हुए हैं परंतु मेरे सामने दीवार पे। अगला देखिए, अगला मैंने आपको बताया था कि x square equal to four a y, तो इसके लिए क्या कंडीशन होती है, c इक्वल टू मैंने बताया था c equal to minus a m square, but अब समीकरण चेंज हो चुका है, x माइनस एच का square equal to four a y minus k, ठीक है ना। तो अब क्या आ जाएगा, c इक्वल टू वही k माइनस एम एच और माइनस का ए एम स्क्वायर, ठीक है। और अगला एक्स स्क्वायर बराबर माइनस फोर ए वाई था, तो क्या कंडीशन निकली थी, c equal to a m square. तो अब यहाँ पर जो नया परवलय बनेगा वो बनेगा x माइनस एच का होल स्क्वायर बराबर minus four a y minus k. तो क्या कंडीशन आएगी, c equal to a m square, ना ना ना, k minus m h plus a m square. बस आपको k minus a m, k minus m h को ऐड करना है, तो नोट कर लीजिए। अगली कंडीशन जो है आपके पास x square equal to four a y के लिए, तो x equal to four a y के लिए क्या होता था, c equal to minus a m square होता था। तो x माइनस एच का whole square equal to four a y minus k के लिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा c equal to k minus m h minus a m का स्क्वायर। और x square equal to minus four a y के लिए प्रीवियसली क्या हुआ करता था, तो c equal to a m square हुआ करता था। तो x माइनस एच का whole square minus four a equal to minus four a और y माइनस के के लिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा c equal to k minus m h plus a m का स्क्वायर। तो सभी प्रकार के परवलय यहाँ पे डन हो गए हैं। अब इसके बाद लिख लीजिए दीर्घवृत्त और अतिपरवलय। तो दीर्घवृत्त का तो एक ही फॉर्मेट बनता है, चलिए दीर्घवृत्त का एक ही फॉर्मेट बनता है, देखा था आपने x square upon a square plus y square upon b square equal to one के लिए मैंने आपको बताया था c square equal to a square m square plus b square. तो के माइनस एम एच का जुड़ाव हो जाएगा यहाँ पे, x माइनस एच का होल स्क्वायर यहाँ पे केंद्र बदल गया है upon a square plus y minus k upon b square equal to one है। तो जो आपके पास में, अ, बनेगा कंडीशन क्या बनेगा, देखिए सी स्क्वायर इक्वल टू के, अच्छा पहले सी स्क्वायर पे नहीं सी पे जाएगा, तो पहले सी की वैल्यू ऊपर वाले में निकालो, तो c equal to plus minus under root a square m square plus b square. तो यहाँ पे c equal to k minus m h, k minus m h plus minus under root a square m square और क्या प्लस का बी स्क्वायर। नोट कर लें सभी लोग। तो अपने पास यदि दीर्घवृत्त x square plus upon a square plus y square upon b square equal to one के लिए सी बराबर होता था plus minus under root a square m square minus plus का बी स्क्वायर, तो एक्स माइनस एच का square upon a square plus y minus k का स्क्वायर upon b square. Origin हमने शिफ्ट कर दिया एच कॉमा के पर, तो सी इक्वल टू कितना हो गया k minus m h, k minus m h plus minus under root a square m square plus का बी स्क्वायर। अब आ जाते हैं अति परवलय में। अति परवलय इसके पहले भी आपने बताया है मैंने आपको, देखिए अति परवलय में मैंने आपको बताया कि x square upon a square minus y square upon b square equal to one के लिए समीकरण क्या बनता है, सी स्क्वायर इक्वल टू होता है a square minus b square m square. मतलब जो आगे है वो आगे रहता है, जो पीछे होता है वो एम स्क्वायर के साथ चला जाता है। हम्म, उल्टा तो नहीं कर दिया, उल्टा ही कर दिया यहाँ पे। A square m square plus b square होता है ना, तो a square, a square m square minus b square होगा। थोड़ा सा इसको सही कर दूं मैं। तो क्या कंडीशन चलेगी यहाँ पे, c square equal to a square m square minus का बी स्क्वायर, तो c equal to plus minus a square m square minus b square. तो अब नया चेंज होने वाला अपने पास x माइनस एच का square upon a square plus y minus k का square upon b square equal to one है। तो अपने पास c इक्वल टू कितना बचेगा, मैंने आपको बताया था k माइनस एम एच, हर बार यही आ रहा है और इसी को याद रखना है। c equal to k minus m h और plus minus under root a square m square minus का बी स्क्वायर। इसका उल्टा देख लीजिए, अगर आपके पास समीकरण है y square upon b square minus x square upon a square equal to one, तो मैंने बताया था आपके लिए कि c square equal to b square m square minus का ए स्क्वायर। ओके, पहला टर्म एम के साथ रहता, दूसरा वाला अकेले रहता, b square m square minus a square. तो c equal to under root plus minus लगा करके b square m square minus a square, तो यहाँ पर c equal to k minus m h और plus minus under root b square m square minus का ए स्क्वायर। तो इसको सारा का सारा नोट कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके काम का है, इससे आपकी काफ़ी सारी मेहनत भी बचेगी। तो अति परवलय के लिए मैंने लास्ट की जो चीज़ें बताई हैं एक बार मैं फिर से रिकॉल कर देता हूँ कि आपके पास x square upon a square minus y square upon b square के लिए जो कंडीशन बनती थी वो बनती थी c square equal to a square m square minus का बी स्क्वायर, जिसको लिखता था सी बराबर plus minus under root a square m square minus b square. तो अब नया जो अति परवलय है आपके पास एक्स माइनस एच का square upon a square plus y minus k का square upon b square equal to one. तो इसके लिए जो कंडीशन बनेगी c equal to k minus m h plus minus under root a square m square और माइनस का बी स्क्वायर। दूसरी तरफ अगर आपके पास अति परवलय है y minus के का square upon b square minus x minus h का स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर, तो कंडीशन बनेगी c equal to k minus m h और plus minus under root b square m square minus का ए स्क्वायर। तो ये चीज़ें मैंने अभी तक आपको यहाँ पर बताई हैं। बताइए क्लियर हुआ सभी को?
जी सर।
जी
जी सर।
एक सेकेंड सर, कितने लोग जुड़े हैं देख लूँ। हम्म, तो सोल्यूशन ऑफ ट्रायंगल की प्रैक्टिस हम स्टार्ट कर रहे हैं। आपके पास यदि कोई कहीं पर कुछ फॉर्मूले लिखे हुए हैं तो आप लोग ओपन कर लीजिए। मैंने किस नंबर पे लिखे हुए हैं इसके फॉर्मूले सोल्यूशन ऑफ ट्रायंगल के 147 पे। चलिए, तो मैंने सारे फॉर्मूले यहाँ पे ओपन कर रखे हैं अपने पास, तो अब मैं जहाँ जहाँ पर आपको ज़रूरत पड़ेगी तो मैं आपको बताऊंगा। क्वेश्चन क्या है, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है in a triangle A B C A cos square C by two plus C cos square A by two equal to three B by two है। तो कह रहा है then A B C जो हैं वो किस में होंगी। तो पहली चीज़ तो मैं शॉर्ट ट्रिक बता दूं आपको कि सोल्यूशन ऑफ ट्रायंगल का कोई भी क्वेश्चन आपको मिलेगा 95% आंसर होगा एपी, ठीक है ना। मतलब 95% इसके आंसर जो आएंगे वो आपके एपी में आएंगे। साइड से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएंगे वो एपी में होती हैं। ये अनुभव से आई है शॉर्ट ट्रिक, अब ये इसको कोई यूनिवर्सल ट्रूथ मत मान लीजिएगा। ये अनुभव की मैंने बात कर दी कि जान बिल्कुल निकल रही है, एक सेकंड बचा हुआ है, तुक्का लगाना है तो एपी पे लगा सकते हैं, तब के लिए। अब आगे करते हैं भाई मेथड। तो देखो भाई, आपके पास फॉर्मूला होता है। सबसे पहले मैं फॉर्मूला आपको रिकॉल करा देता हूँ साइन ए बाई टू का। साइन ए बाई टू का फॉर्मूला होता है under root of S minus B S minus C upon कितना बी सी, ये होता है। फिर आपको मैं फार्मूला रिकॉल करा देता हूँ कॉस ए माइनस टू का। तो ये आपको ये याद होगा, ये जो फार्मूला होता है ये होता है S into S minus A upon में कितना बी सी। और फिर इसके बाद अगर दोनों को डिवाइड कर दो तो टेन ए बाई टू आ जाता है और ये आता है S minus B S minus C upon S into S minus A. ये तीनों फॉर्मूले आप अच्छे से याद रख लीजिए, इनसे बहुत कुछ आपको मिलेगा। तो अब देखिए यहाँ पे ए है cos square C by two है, तो यदि मैं यहाँ पे पुट कर दूँ तो ए है और cos square C by two अपने पास क्या बन जाएगा, cos square C by two मतलब S S minus C Okay, upon A B, तो S S minus C upon A B, क्योंकि कॉस चल रहा है, ठीक है ना। तो अगर आप बात कर रहे हो कॉस सी बाई टू की तो S S minus C upon A B चलेगा, और प्लस सी लगाइए into cos square A by two, तो ए बाई टू में क्या आएगा, S S minus A upon कितना आएगा, बी सी, ठीक है ना, S S minus A upon B C equal to अपने पास दिया है थ्री बी बाई टू। चलो काटा कुटी कर दो, सी से सी कैंसिल हो गया और ए से ए कैंसिल हो गया है, ठीक है। अब यहाँ से एस मैं कॉमन ले लेता हूँ तो मेरे पास क्या बचा है, एस कॉमन लिया तो S minus C upon B और plus S minus A upon B equal to three B by two. अब यहाँ से एस है और ये देखिए ऊपर एस प्लस एस कितना हो गया, टू एस और माइनस का ए प्लस सी और अपॉन में कितना हो गया B equal to three B. आप सब जानते हैं एस होता है अर्ध परिमाप A plus B by two, तो two A plus B plus C by two, तो टू एस कितना होता है, टू एस इक्वल टू होता है भाई A plus B plus C, तो two S minus A plus C कह रहा है, टू एस में से ए और सी को माइनस करना है तो कितना बचेगा, बी बचेगा, तो two S minus A plus C equal to कितना आ जाएगा, यहाँ पे बी आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे ए बी सी की वैल्यू पूछी जा रही है, तो two S minus A plus C किया अपन ने ना, तो A plus C, two S minus A plus C, एक मिनट, हाँ ठीक है, तो यहाँ से ए प्लस सी कैंसिल हो जाएगा और ए प्लस सी कैंसिल होने के बाद क्या बचेगा यहाँ पर, ए टू एस की वैल्यू से केवल बी बचेगा, बी से बी भी कैंसिल हो गया, तो एस इक्वल टू कितना बच गया, थ्री बी। चलो ठीक है, S equal to three B बच गया, S equal to three B. S की वैल्यू कितनी है, A plus B plus C upon two equal to three B. अभी भी कहीं पे मिस्टेक हो रही है, एक कहीं पे डिजिट अपन छोड़ के आ रहे हैं, जरा बताइए आप लोग को कहीं नज़र आ रही हो तो। टू एस की वैल्यू होती है A plus B plus C और ए से सी, ए से ए माइनस हो गया, सी से सी माइनस हो गया, तो टू बी, अच्छा ऊपर टू बी बचा सर,
जी सर।
हम्म, और टू बी में से नहीं नहीं इसको हल हल ही कर देता हूँ मैं, कुछ प्रॉब्लम आ रही है यहाँ से, कुछ हुआ है दिक्कत। ओ थ्री बी बाई टू छोड़ दिया ना, इसलिए जो थ्री बी बाई टू था उसको अपन ने छोड़ ही दिया, देखा ही नहीं, इस वजह से गलती हो गई। देखिए थ्री बी बाई टू था वहाँ पे। हम्म, तो यहाँ पे अपने पास में कितना आया था एस, ऊपर में आ गया था two S minus A plus C whole divided by B equal to three B by two. Three B by two यहीं से चलता आ रहा था, वो अपन ने छोड़ दिया, इस वजह से शायद गलती हो रही होगी। अब देखिए यहाँ पे है एस, इधर पे टू एस का मतलब होता है A plus B plus C और minus A minus C upon में B equal to three B by two. A से सी से सी कैंसिल, ए से ए कैंसिल और बी से बी भी कैंसिल हो जाएगा, तो एस इक्वल टू बी से बी भी कैंसिल हो गया, equal to three B by two. तो टू एस इक्वल टू हो गया three B, two S equal to होता है A plus B plus C equal to three B, तो A plus C equal to कितना हो गया टू बी, इसका मतलब two B equal to A plus C, इसका मतलब A comma B comma C किस में होंगे, समानांतर श्रेणी में होंगे। ये करना था। बोलिए ठीक है, क्लियर है
जी सर।
मित्रों, बताएँ सभी को क्लियर है क्वेश्चन?
Yes sir.
क्या हुआ भाई? तो देखिए यहाँ पर ये है कि इसका फॉर्मूला आपको इस चैप्टर का बहुत अच्छा याद होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने जो आपको साइन ए बाई टू का फॉर्मूला बताया था, साइन ए बाई टू का फॉर्मूला आप याद रख लीजिए, S minus B S minus C upon में कितना बी सी, जो माइनस करते वही लिख देते हैं। और फिर कॉस ए बाई टू जो होता है वो नहीं आता है, वो हुआ करता है S S minus A upon में कितना बी सी, और टेन ए तो फिर टेन ए बाई टू तो बन ही जाएगा, तो कितना हो जाएगा दोनों का divide, S minus B S minus C upon S into S minus A. तो कभी भी एग्जाम में जाइए तो इन फार्मूलों को आप लिख लीजिए, आवश्यकता जहाँ पर भी आपको रफ वगैरह पेज मिले तो इनको लिख लीजिए, क्योंकि ये थोड़े से उलझे हुए रहते हैं तो एकदम से दिमाग में क्लिक नहीं करेंगे फिर। चलिए ये हो गया, एक सवाल करा दिया इसका, ठीक है। अगला कंसेप्ट लिखिए। एक कंसेप्ट हुआ करता है कि if R1, R2 and R3 x radii and R is the in radius of the triangle ABC। तो देखिए कंसेप्ट ये देखिए यहाँ पे एक आपके पास मैं आपको ट्रायंगल बना रहा हूँ, तो उस ट्रायंगल के बाद वहाँ पर तीन अलग-अलग वो बनते हैं। ये देखिए ये आपके पास ट्रायंगल है, थोड़ा सा इसको ऐसा शेप में ले लिया कि आपको ये समझ में आए। ये देखिए आपके पास में ये ट्रायंगल है और अगर मैं इस पर इसकी साइड्स को आगे बढ़ाता जाऊँ, इसकी साइड्स को मैं लगातार एक इधर बढ़ा दूँ और एक इधर बढ़ा दूँ और एक इधर बढ़ा देता हूँ, ये तो बढ़ ही रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर थोड़ा बढ़ाना बहुत मुश्किल है, इतना बड़ा डायग्राम बन जाएगा कि पूछिए मत। तो इसके अंदर एक सर्किल बनता है, एक वृत्त बनता है, उसको बोलते हैं भैया अपन इन सर्किल, उसको अपन बोलते हैं इन सर्किल, अंतःवृत्त। और अंतःवृत्त की जो त्रिज्या होती है अपन लेते हैं स्मॉल are से। अंतःवृत्त की त्रिज्या अपन लेते हैं किससे? <coughs> स्मॉल are से। इन रेडियस बोलते हैं इसको, इन रेडियस। और एंगल ए के सामने एक जो बड़ा वृत्त इसकी दो भुजाओं को करता है, टच करता है, इसको बोलते हैं बहिर्गत वृत्त, एक्स रेडियस। एक ये बनेगा टच करने वाला, इसको इन तीनों भुजाओं को, सॉरी गंदा बन रहा है थोड़ा सा, चला लीजिए काम। एक इस तरीके से बनेगा, एक ऊपर भी बनेगा और एक इधर भी बनेगा, ठीक है ना। मतलब जो भुजाएँ निकलेंगी उनके बीच में बनेगा। तो एक यहाँ टच करके बनेगा इधर पे, और एक इधर पे टच करके बनेगा, बस तीन बनेंगे। तो तीन के जो त्रिज्याएँ होती हैं, इसकी त्रिज्या को बोला जाता है आर वन, इसकी त्रिज्या को बोला जाता है are to और इसकी त्रिज्या को बोला जाता है आर थ्री. तो समीकरण क्या होता है, इनमें रिलेशनशिप क्या होती है, वो चीज़ आप देख लो ध्यान से, वो चीज़ समझने वाली है। वो रिलेशनशिप क्या हुआ करती है, वो रिलेशनशिप ये है कि अगर आप आर वन की बात कर रहे हो, ओके, देखिए तीनों की कंडीशन नोट कर लीजिए। आर वन माइनस are करोगे तो कितना हो जाएगा R two plus R three, ये रिलेशनशिप होती है। अगर are to minus are करोगे तो कितना हो जाएगा R one plus R three, ठीक है ना। और अगर आर थ्री माइनस are करोगे तो कितना हो जाएगा R two plus R one. ये रिलेशनशिप आप नोट कर लीजिए। ये बहिर्गत वृत्त और इनमें संबंध होता है ये, ठीक है ना। R one minus R equal to R two plus R three, अंतर्वृत्त की त्रिज्या और बहिर्गत वृत्त की त्रिज्याओं में ये संबंध हुआ करता है, ठीक है। अब एक और रिलेशन मैं आपको बता देता हूँ कि आर वन की वैल्यू क्या होती है। आर वन इक्वल टू होता है delta upon S minus A. R two कितना होता है delta upon S minus B, delta मतलब त्रिभुज का क्षेत्रफल। और आर थ्री कितना होता है delta upon S minus C, ये आपको याद करना है। और आर जो होता है वो कितना होता है डेल्टा अपॉन एस, ठीक है ना। तो पहले इतनी चीज़ें नोट कर लो, फिर इसके बाद मैं आपको आगे मार्गदर्शन देता हूँ कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। ओके, तो कैसे नोट करोगे, ऐसे लिख लो अपनी कॉपी में कि यदि किसी त्रिभुज किसी त्रिभुज ए बी सी की अंतः त्रिज्या स्मॉल आर तथा बाह्य त्रिज्या R one comma R two comma R three हैं तो तो पहले तीन रिलेशन लिख लो। आर वन माइनस आर बराबर हो जाएगा R two plus R three, R two minus R का मान हो जाएगा R one plus R three और आर थ्री माइनस आर का मान हो जाएगा R one plus R two. ठीक है ना, यहाँ पे तीनों चीज़ें आपने लिख ली हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आर वन का मान लिख लो। आर वन का मान कितना है, देखो त्रिज्या चाहिए तो ऊपर डेल्टा और नीचे अपॉन में S minus A. R two का मान कितना होगा, delta upon S minus B, और आर थ्री का मान कितना होगा, delta upon S minus C. और आर का मान तो लिखा ही हुआ है भाई, आर का मान क्या होता है, delta by S, delta by S, ये आर का मान है। चलो तो ठीक है ना, ये एक कंसेप्ट आपको सीख लिया आपने। अब इस पर एक क्वेश्चन करते हैं मज़ेदार। आ जाओ भाई, इस पर एक क्वेश्चन हो जाए। क्या क्वेश्चन है देखो, क्वेश्चन कह रहा है कि if R one R two R three are x radii and R is the radius of the triangle in radius of the triangle A B C, मतलब कोई त्रिभुज ए बी सी दिया गया है, उस त्रिभुज ए बी सी में R one R two R three जो है वो है एक्स रेडियाई, और जो इन रेडियस है वो कितनी है, स्मॉल आर है। तो आपको बताना है R one equal to R plus R two plus R three, तो त्रिभुज का मान बताना है। मतलब कुल मिला के एक ट्रायंगल है, लो भाई बना दिया ट्रायंगल। अब इसमें इतना मुश्किल है वो इन रेडियस, तो यहाँ आपकी इन रेडियस आर वन मान लो, नीचे जो बन रहा है सर्किल, और दूसरा वाले की मान लो आर टू, इधर वाले की मान लो आर थ्री, और अंदर जो आपके पास वृत्त बन रहा है उसकी त्रिज्या कितनी है आर। और कह रहा है कि R one is equal to R plus R two और प्लस कितना आर थ्री है, ये लो जी, ठीक है ना। तो बताना है कि क्या कंडीशन होगी। तो देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि R one minus R is equal to कितना होता है R two plus R three. तो कह रहा है त्रिभुज का टाइप क्या होगा। ऑप्शन दिया गया है आइसोसेलस, ओके, दूसरा दिया गया है क्या इक्विलेटरल, तीसरा दिया गया है राइट एंगल ट्रायंगल, और चौथा दिया गया है नन ऑफ दीस। तो इतने प्रकार के आपको जो हैं ये त्रिभुज दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा होगा। तो देखिए अपने पास आर वन है, तो आर वन क्या होता है delta upon S minus A, और ये क्या हो जाएगा minus delta upon S Equal to delta upon S minus B plus delta upon S minus C. अच्छी खबर है भाई, ये तो कैंसिल हो गया सबके सब। अब क्या होने वाला है देखिए, यहाँ पे one upon S minus A और वन अपॉन एस, तो यदि इसको हल कर दूंगा तो एस यहाँ ऊपर एस माइनस ए और ये S into S minus A equal to यहाँ पे S minus C plus S minus B और नीचे S minus B into S minus C. बहुत बढ़िया, एस से एस कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा A upon S into S minus A और यहाँ पे क्या आ जाएगा देखिए टू एस और माइनस का बी प्लस सी, तो नीचे आ जाएगा एस माइनस बी और एस माइनस सी। चलो काटा कुटी करते हैं, इधर तो कुछ लग नहीं रहा है, A upon S into S minus A यथावत रहेगा और टू एस क्या होता है A plus B plus C, तो ए कैंसिल हो गया, बी प्लस सी कैंसिल हो गया माइनस माइनस होके, और नीचे बन गया कितना S minus B S minus C. ठीक है, ए से ए फिर से क्या हो गया कैंसिल आपके पास में, ए से ए आपके पास में कैंसिल हो गया है। अब देखिए यहाँ पे हम्म, बहुत बढ़िया चीज़ बन रही है। देखिए एस माइनस बी और एस माइनस सी ऊपर चला गया और अपॉन में S into S minus A equal to कितना आ गया है वन। और आपने देखा है ये फॉर्मूला किसका होता है, ये फॉर्मूला होता है टेन ए बाई टू का, और tan A by two is equal to कितना हो गया है one. So tan A by two को वन लिख दिया है, मतलब ए बाई टू कितने डिग्री फोर्टी फाइव डिग्री, तो ए इज इक्वल टू कितने डिग्री नाइन्टी डिग्री, मतलब एक कोण नब्बे डिग्री है। इसका मतलब ये कौन सा ट्रायंगल होगा, राइट एंगल ट्रायंगल होगा, मतलब यह जो होगा समकोण त्रिभुज होगा। ठीक है, तो ये जो बनेगा अपने पास में एक समकोण त्रिभुज बनेगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन ये। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं एक और। If R is the radius of the circum, circumcircle of triangle ABC, then triangle का एरिया आपको बताना है। तो भाई ये तो डायरेक्टली आपने, देन आपको बताना है कि त्रिज्या क्या होगी। ओके, देन आपको बताना है कि त्रिज्या क्या होगी। कह रहा है कि if R is the radius of the circumcircle of triangle ABC, ये देखिए ये ट्रायंगल एबीसी है और इससे हो करके कोई
sir hello सर मेरी आवाज़ आ रही है?
जा रहा है कौन, सरकम सर्कल, और इसकी त्रिज्या कितनी है आर है, तो आपको बताना है कि त्रिभुज का एरिया क्या होगा। तो इसके दो तरीके हैं, एक तरीका तो यह है कि आप इसकी डायरेक्टली याद कर लीजिए।
सर आवाज़ नहीं आ रही क्या?
देखिए sine A upon A equal to sine B upon B equal to sine C upon C equal to, इसको मैं याद करता हूँ A B C upon two delta से।
Equal to A B C upon, sorry two delta upon A B C, क्योंकि नीचे तो अपन को स्क्वायर चाहिए ना। हम्म, गलती हो गई, तो इधर कितना आएगा, इधर आता है two delta upon A B C और is equal to one by two R. एक चीज़ ये है, तो एक कॉमन फार्मूला टाइप का बन गया है जिससे अपन को बड़ी मदद मिल जाती है, और मेरे ख्याल से इसमें स्मॉल are भी अपन ला देंगे बहुत जल्दी, तो वो भी अपना फ़ायदा हो जाएगा। Is equal to A B C by two R. तो अपन को अभी क्या कह रहा है, कह रहा है then are की वैल्यू आपको बतानी है, और वो भी किसके पदों में है, ऑप्शंस आपके त्रिभुज के क्षेत्रफल के, तो ये दोनों है ना हमारे। आइए इससे रिलेट कर देते हैं। तो देखिए one upon two R equal to two delta upon कितना ए बी सी, तो टू are को ऊपर ले जाइए और ए बी सी को यहाँ ले जाइए, तो A B C equal to हो गया कितना फोर आर डेल्टा, तो are is equal to कितना हो गया A B C upon four delta. Okay, तो करेक्ट आंसर इसका कितना है A B C by four delta. एक तो तरीका ये हो गया है। अब दूसरा तरीका जो इसका है, हम्म, दूसरा तरीका क्या है इसका, कुछ नहीं, वो प्रूफ करना पड़ेगा साइन रूल लगा करके, तो वो बहुत मेहनत लग जाएगी हमको उसमें। तो सीधे इसका आंसर याद कर लीजिए कि A B C upon four delta, इसकी जो त्रिभुज की त्रिज्या होगी A B C upon four delta. ठीक है, नोट कर लीजिए।
बता दीजिए।
एक बार मैं फिर से इसको रिकॉल कर देता हूँ इस रिजल्ट को, जो बहुत इंपॉर्टेंट है।
हाँ हाँ सर बता दीजिए।
जी मैम,
फिर से बता दीजिए।
जी एक बार फिर से इसको बता देता हूँ कि ये जो होता है sine A upon A equal to sine B upon B equal to sine C upon C equal to, ठीक ना, यहाँ पे आपको है क्योंकि नीचे साइड है और ऊपर एंगल है, मतलब नीचे की क्वांटिटी बड़ी बनेगी और ऊपर की क्वांटिटी छोटी बनेगी, तो ऊपर बनेगा two delta upon A B C, ठीक है ना, two delta upon A B C equal to one by two R equal to one by two R. ये ऐसे याद रहता है क्योंकि नीचे देखिए तीन इकाई बनेगी, एक दो तीन सेंटीमीटर क्यूबिक, और ऊपर क्षेत्रफल है तो सेंटीमीटर स्क्वायर, तो एक कट जाएगा और सेंटीमीटर ही बचना चाहिए, तो क्योंकि ये सेंटीमीटर है, ये सेंटीमीटर है, ये सेंटीमीटर है। तो एक बार फिर से लिखिए आप अपनी कॉपी में, sine A upon A equal to sine B upon B equal to sine C upon C equals to two delta upon A B C equal to one by two R. अब आपको रिजल्ट निकालना था उसमें डेल्टा के रिस्पेक्ट में और ए के रिस्पेक्ट में, तो आर ऊपर जाएगा तो R equal to A B C by four delta. बोलिए क्लियर है?
R equal to A B C by four delta, ठीक है।
Yes sir clear yes sir clear है।
चलिए एक लास्ट क्वेश्चन आज का करते हैं। लास्ट क्वेश्चन क्या है, if, if two angles of triangle are 30 degree and 45 degree. एक ट्रायंगल है, अब एक ट्रायंगल के दो एंगल हैं, एक है 30 डिग्री और एक 45 डिग्री। तो ये 30 डिग्री मान लीजिए, ये 45 डिग्री मान लीजिए, अल्टीमेटली ये कितना हो जाएगा, 105 डिग्री का हो जाएगा। तो कह रहा है कि अगर इसकी included side root three plus one है, मतलब ये वाली साइड जो है रूट थ्री प्लस वन है, ये एंगल ए है, ये एंगल बी है, ये एंगल सी है, तो इसके सामने की साइड क्या हो गई, ए। तो आपको बताना है area of the triangle, area of the triangle, ठीक है ना। तो देखिए हमारे पास कौन सी साइड है, हमारे पास एक साइड ये वाली है, हम्म, और ठीक है ये तो हो गई है। अब देखिए हम यूज़ करके sine A upon A, sine B upon B का कंसेप्ट यूज़ करके एक साइड कोई भी निकाल सकते हैं यहाँ पे। तो चलिए एक साइड है हमारे पास साइन 105, तो यहाँ पर एक हमारे पास एंगल है कितना, साइन 105 अपॉन ए, ए मतलब अपने पास कितना है रूट थ्री प्लस वन, ठीक है ना। तो साइन 105 अपॉन ए कर दो, अ, root three plus one equal to sine thirty upon इसके सामने की साइड बी कर दो, ठीक है ना। इसके सामने की साइड बी कर दी अपन ने, तो ये कितना हो जाएगा, इसको पलट दो। तो देखिए साइन 105 जो होता है वो किसके इक्वल होता है, sine 105 equal to 90 plus theta. Sine 105 की वैल्यू यदि मैं निकालूं तो ये हो जाएगा कितना, साइन 180 माइनस 75, जो कि साइन 75 ही आएगा। और साइन 75 इक्वल टू कितना निकलेगा, साइन 90 40 प्लस 45 प्लस 30, ठीक है, मतलब root three plus one by two root two value आ जाएगी। तो root three plus one by two root two multiply by root three plus one equal to sine thirty की value one upon two into B. तो रूट थ्री प्लस वन से root three plus one cancel, two से टू कैंसिल, मतलब बी की वैल्यू कितनी आ गई, रूट टू। चलो भाई साहब बहुत बढ़िया। अब हमारे पास ए बी है और बी भी है, और हमारे पास ट्रायंगल का एरिया भी होता है ज्ञात करने का। ट्रायंगल का एरिया इक्वल टू होता है half of A B sine C. Okay, तो हाफ ऑफ ए भी अपने पास कितना है, ए है अपने पास, अभी देखा था अपन ने, ए अपने पास में है root three plus one, root three plus one. B कितना निकाल लिया, आई थिंक रूट टू निकाल लिया बी अपन ने, बी निकालिए root two into sine C यानी साइन फोर्टी फाइव डिग्री, सी का वैल्यू फोर्टी फाइव ही दिया है ना, एंगल सी फोर्टी फाइव है, हाँ ये साइड सी के सामने का एंगल साइन फोर्टी फाइव। चलिए साइन फोर्टी फाइव से ये कैंसिल हो गया, तो आंसर कितना आ गया, आंसर आ गया one upon two root three plus one. ये हो गया त्रिभुज का क्षेत्रफल का एरिया। चलिए मित्रों, तो पढ़ाने की तो ऊर्जा अभी भी कह रही है कि पढ़ाइए, मगर रात्रि काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, इसलिए अपनी वाणी को यहीं पर विराम देना पड़ेगा। सबको जाना है, सोना है फिर, है ना, तो इसलिए आप सभी मुझे यहीं पर आज्ञा दीजिए। आपके जुड़े रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार sir, thank you sir.
Thank you sir.
Thank you sir.